नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जी हां दोस्तों, आप देख रहे हैं नई रीट भर्ती की विज्ञप्ति को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुछ समय पहले ही शिक्षा मंत्री का बड़ा बयान सामने आया है कि रीट के माध्यम से नई थर्ड ग्रेड की जो भर्ती है वो चौंतीस हज़ार पदों के लिए आयोजित की जाएगी। कब इसकी परीक्षा होगी और कब इसकी विज्ञप्ति जारी होगी, तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, आपको इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों आप देख रहे हैं जी राजस्थान न्यूज का दो घंटे पहले का ट्वीट है। REET new vacancy 2023, REET mains के रिजल्ट के बाद जल्द आएगी नई भर्ती, शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला के बयान के बाद कैंडिडेट्स की बड़ी उम्मीदें। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि शिक्षा मंत्री ने दो घंटे पहले ही बयान दिया है कि नई रीट 2023 का जो आयोजन है वो जल्द ही किया जाएगा। यानी दोस्तों मैं आपको बता दूं कि रीट 2022 का जैसे ही परिणाम आएगा और परिणाम आने के बाद 45 दिन के अंदर उनको नियुक्ति मिल जाएगी और परिणाम है वो अप्रैल लास्ट में आ जाएगा और उसके बाद में 45 दिन में नियुक्ति मिलेगी और नियुक्ति के बाद जल्द ही नई अध्यापक पात्रता परीक्षा का आयोजन होगा। और मैं आपको बता दूं कि जो रीट मेन परीक्षा है 2023 वो इसी साल आयोजित की जाएगी। अपनी तैयारी को सुचारू रूप से जारी रखें। पहले अध्यापक पात्रता परीक्षा होगी, उसके बाद में रीट मेंस का आयोजन किया जाएगा। और पदों की संख्या मैं आपको बता दूं कि चौंतीस हजार पदों के लिए नई रीट 2023 का आयोजन किया जाएगा। साथ ही फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की नई भर्ती भी जल्द आएगी। मैं आपको बताना चाहूँगा कि फर्स्ट ग्रेड की भर्ती लगभग बारह हजार पदों के लिए आयोजित की जाएगी। वहीं सेकंड ग्रेड की नई भर्ती लगभग आठ हजार पदों के लिए आयोजित की जाएगी। तो दोस्तों अपनी पढ़ाई को सुचारू रूप से जारी रखें। जब भी इनके विषय में कोई बड़ी अपडेट आएगी तो आपको वीडियो के माध्यम से सबसे पहले सूचित कर दिया जाएगा। मेरे द्वारा बताई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।